गाज़ेपुर में लोगों को अब इस बात का इंतजार है कि कोई ऐसा दिन तो गुजरे जब करोना संकर्वन के नए मामले देखने को न मिले गाज़ेपुर जिले में करोना संक्रमन के नए मरीजों के मिलने का क्रम जारी है और लोगों में इसके चलते भाय कमाहौल भी है मंगलवार को गाज़ेपुर में एक बार फिर करोना संक्रमन के पांच नए मामले देखने को मिले हैं आज मिले 5 मरीजों में से गाजेपुर में अब तक करोना के कुल मरीजों की संख्या 332 हो गई है हाला कि इसमें से 289 मरीज ठीक भी हो चुके हैं इस हिसाब से देखें तो आज के नए मरीजों को जोड़ने के बाद गाजिपूर में करोना के एक्टिव मरीजों की संख्या 40 हो गई है आपको बता दें कि आज देश के नाम संबोधन में पीएम मोदी ने कहा कि करोना के खलाफ अब लापरवाही दिख रही है पीएम मोदी ने आगे क्या कहा आपको ये भी बताएंगे लेकिन पहले गाजिपूर के नए मरीजों के बारे में विस्तार से जान लिजे इन पाँचों करोना संक्रमेतों की डोमेस्टिक ट्रावल हिस्ट्री सामने आई है एक मरीज करमा कासिमाबाद के रहने वाले हैं इसी तरह दो मरीज जिनमें एक पुरुष और एक स्तुरी शामिल हैं दरियापूर कासिमाबाद के रहने वाले हैं गाजीपुर के कुदुबुपुर कासिवाबाद के भी दो मरीज हैं। इनमें भी एक पुरुष और दूसरी मरीज औरत हैं। बता दे कि कोरोना के देश वापी बढ़ रहे हैं मामलों के बीच पियम मोदी ने भी आज इसे विशह पर देश को संबोधित किया है। पियम ने कहा है कि लॉकडाउन के दोरान बहुत गंभीता से नियमों का पालन किया गया था। अब सरकारों को स्थानी निकाय की संस्थाओं को देश के नागरिकों को फिर से उसी तरह की सतरता दिखाने की जरुवत है। पीएम ने आगे कहा कि विशेशकर कंटेंडमेंट जोंज पर हमें बहुत ध्यान देना होगा जो भी लोग नियमों का पालण नहीं कर रहे हैं हमें उन्हें टोकना होगा, रोकना होगा और समझाना होगा गाजिपूर के लोगों को भी PM की इस अपील पर ध्यान देना चाहिए लगातार बढ़ते करोना के मामलों पर ऐसे ही रोक लगाई जा सकती है गाजिपूर में करोना से संबंधित हर जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं